अलविदा jagdeep साहब, अलविदा। किस शब्द में कहूँ, एक छोटा मोटा कॉमेडियन होने के नाते यही कहूँगा कि कॉमेडी का बचपन, कॉमेडी की जवानी और कॉमेडी का बुढ़ापा आपकी शक्ल में हमने तीनों को खो दिया है। एज ए चाइल्ड आर्टिस्ट आपने अपने करियर की शुरुआत की थी बूट पॉलिश फिल्म से। उसके बाद पूरी जवानी आप लोगों को हंसाते रहे और इवन जब आप बुजुर्ग हुए, बूढ़े, बूढ़ा तो नहीं कहूँगा, जब बुजुर्ग हुए तो आपने हमें नए कॉमेडियंस को बच्चों की तरह आशीर्वाद दिया। हमारी फिल्म भावनाओं को समझो का मुहूर्त आपने किया तो मुझे याद है अच्छी तरह से। उसके बाद बॉम्बे टू गोवा में हमने हमारी खुशकिस्मती कि आपके साथ काम करने का मौका मिला। ऐसे लेजेंडरी कलाकार के साथ बहुत कुछ सीखने मिला। हमेशा हंसमुख, हमेशा कुछ ना कुछ प्रेरणा देते रहते थे आप। एक दो टीवी शो में भी आपके साथ परफॉर्म करने का मौका मिला। मैं तो अपने आप को इतने में ही बड़ा भाग्यशाली समझता हूँ कि इतने बड़े आसमान के सामने मुझे उस छत्र छाया में खड़े रहने का मौका मिला। jagdeep साहब, आपने दुनिया को इतना हंसाया, इतना अलग-अलग कैरेक्टर में हंसाया, चाहे सूरमा भोपाली बोलो या अलग-अलग तरीके के कितने भी आपने कैरेक्टर के आप प्रोड्यूसर रहे, डायरेक्टर रहे, एक्टर रहे, कॉमेडियन रहे, हीरो रहे। एज ए हीरो भी आपने बहुत सारी फिल्में की। चली चली रे पतंग बेड़ी बादलों के पार। तो jagdeep साहब, ये आपका जो जीवन है ये पूरी तरह से हमारे लिए किताब है, एक गाइड है, जिससे हम सब आने वाले कॉमेडियंस और हम सब आपके शागिर्द कॉमेडियन और एक्टर, तमाम एक्टर प्रेरणा लेते रहेंगे। और फिर तो बात तो वही है कि कलाकार अपने काम के ज़रिए हमेशा जिंदा रहता है। आप हमेशा हमारे दिलों में रहेंगे, अपने काम के ज़रिए हमें प्रेरणा देते रहेंगे। jagdeep साहब, बहुत हंसाया आपने आपको। मालिक स्वर्ग में, जन्नत में आपको हंसता हुआ आला मुकाम दे और आप हमेशा हंसते रहे, क्योंकि आप डिज़र्व करते हैं, क्योंकि आपने धरती को बहुत हंसाया। अब आप आसमान को हंसाएंगे और आसमान में ऊपर वाला मालिक आपको बहुत आला मुकाम देगा, क्योंकि आपने हमेशा खुशियां बांटी, हंसी बांटी है। किसी को खुल के हंसाना इससे बड़ी इबादत नहीं, किसी के दिल को दुखाना इससे बुरी आदत नहीं। आपने बहुत इबादत की है, बहुत अच्छी इबादत की है। आपको सारी नेकियां जो है, सारी दुआएं धरती से आप तक पहुंचेगी और आपकी दुआएं, आपका प्यार, आपका काम हमेशा हमें प्रेरणा देता रहेगा।
Love you sir, love you.